सबसे पहले स्वागत है आप सभी को इस नए वीडियो पे। ज्ञात हुआ है कि बहुत ऐसे कैंडिडेट हैं जो डिग्री पार्ट वन में एडमिशन लेना चाहते हैं, उनका नाम मेरिट लिस्ट में आ चुका है, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ होता है कि वो सिलेक्शन लेटर डाउनलोड नहीं कर पाते हैं, कारण कि उनके पास User ID और पासवर्ड है ही नहीं, और जो User ID और पासवर्ड उनको मिला था वो गुम हो चुका है या उनका मोबाइल ख़राब हो चुका है या हरा गुम हो गया मोबाइल। तो इस स्थिति में वो कैसे प्राप्त कर पाएंगे अपने User ID और पासवर्ड। कुछ ऐसे भी कैंडिडेट हैं जिनके पास एप्लीकेशन नंबर तो है लेकिन पासवर्ड नहीं पता है, तो कैसे कर पाएंगे, इस वीडियो के माध्यम से यही बताऊंगा बिल्कुल आसानी से। मैंने यहाँ पे लाइन भी लिख दिया हूँ कि टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ दोस्तों टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ उसे फॉलो करिए, आपको User ID और पासवर्ड प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए सबसे पहले अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और गूगल सर्च बार में टाइप करना है W W W dot L N M U info dot in. जैसे आप लोग यहाँ पे मोबाइल स्क्रीन पे देख रहे हैं ना, इस प्रकार से टाइप करना है और सर्च कर देना है। अब जैसे ही टाइप करके सर्च करिएगा तो L N M U info dot in के वेबसाइट इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। अब देखिए न्यू पोस्ट में आइएगा आप लोग, ठीक है, यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आइएगा तो यहाँ पे देखिए पाँच जुलाई 2023 के पोस्ट में आप लोग देख रहे होंगे get L N M U part one login I D and password. ठीक है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। अब जैसे ही क्लिक करेगा तो अगला इंटरफेस इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद आप लोगों को नीचे आना है और देखिए आईडी और पासवर्ड कैसे प्राप्त करेंगे, दो तरीका है। सबसे पहले देखिए, अगर आपके पास आईडी है और पासवर्ड नहीं है तो आप कैसे प्राप्त करेंगे, यदि यदि आपके पास आईडी पासवर्ड दोनों नहीं है तो वो आप कैसे प्राप्त करेंगे, तो वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। सबसे पहले जिनके पास आईडी पासवर्ड नहीं है वो समझ लें। देखिए अगर आपके पास आईडी पासवर्ड नहीं है तो आपने जो मोबाइल नंबर दिए होंगे ना, तो वो मोबाइल नंबर पे आपको यूनिवर्सिटी के द्वारा मैसेज गया होगा User ID और पासवर्ड का। ठीक है, तो उस मोबाइल के मैसेज बॉक्स को ओपन करिएगा और सर्च करिएगा A D L N M U D B इस प्रकार से। ठीक है, जैसे यहाँ पे सर्च किया गया है इस प्रकार से जब टाइप करके सर्च करिएगा ना मैसेज बॉक्स में, तो आपको इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। ठीक है, आप यहाँ पे User ID देख रहे होंगे और पासवर्ड देख रहे होंगे, तो यही आपका एप्लीकेशन आईडी हो गया और पासवर्ड भी वही हो गया। अब इसके सहायता से आप सिलेक्शन लेटर या जो कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म है वो डाउनलोड कर सकते हैं यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे जाके। ठीक है, एक बात और होगा, अब बहुत ऐसे कैंडिडेट है जो मैसेज डिलीट कर दिए हैं और उसके पास User ID और पासवर्ड दिखाई ही नहीं दे रहा है, और या मोबाइल गुम हो चुका है या ख़राब हो चुका है, इस स्थिति में वो क्या करेंगे। तो देखिए आप जब ऑनलाइन आवेदन किए होंगे ना, तो आप साइबर कैफ़े पे गए होंगे या खुद से किए होंगे, तो ऑनलाइन आवेदन के पश्चात आपको एक प्रिंट निकला होगा, निकला होगा ना, तो उस प्रिंट पे आपका बेसिक डिटेल, जैसे पांच कॉलेज सेलेक्ट किए होंगे तो पांच कॉलेज का नाम देखने को मिला होगा, आपको कितना इंटर में अंक मिला है वो देखने को मिल रहा होगा। साथ में आप लोग जो मोबाइल नंबर दिए होंगे वो नंबर भी देखने को मिल रहा होगा। उसी के साथ साथ जो है ना आपको उसी पे एप्लीकेशन नंबर भी देखने को मिल रहा होगा, ठीक है। कौन से आप मेजर रखे हैं, माइनर रखे हैं, वो सब चीज़ देखने को मिलेगा। तो उसी को आप लोगों को, उसमें आप लोगों को एप्लीकेशन नंबर देखने को मिलेगा, तो वो ही एप्लीकेशन आपका जो है ना User ID हो गया, ठीक है। उसके बाद पासवर्ड प्राप्त करने के लिए आपको यहाँ लिंक दिया गया है, देख सकते हैं यहाँ पे आइएगा इसी साइट पे, और इस पोस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। इस लिंक पे आप लोगों को क्लिक करना है, ठीक है। अब जैसे ही क्लिक करेगा तो अगला इंटरफेस इस प्रकार से ओपन होगा। अब आप लोगों को नीचे आना है। अब नीचे आने के बाद यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा डाउनलोड सिलेक्शन लेटर, और यहाँ पे है क्लिक here, इस पर क्लिक करना है। अब जैसे ही क्लिक करेगा तो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट इस प्रकार से ओपन हो जाएगा और यहाँ पे है कैंडिडेट लॉगिन, ठीक है। कैंडिडेट लॉगिन पे क्लिक करना है। अब आप लोगों को थोड़ा मैं मोबाइल को सीधा कर लेता हूँ क्योंकि मोबाइल में ही बता रहा हूँ। अब यहाँ पे देख रहे हैं आप लोग, यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी आप लोगों को टाइप करना है। तो ज्ञात हो कि एप्लीकेशन आईडी वही वाला जो आपने दिए थे या आपको प्रिंट आउट में मिला होगा, ठीक है, तो वो एप्लीकेशन आईडी यहाँ पे डालना है। वैसे अभी नहीं डालना है। सबसे नीचे आप देखिएगा तो फॉरगेट पासवर्ड देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इस फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करिए। अब यहाँ पे देखिए दो चीज़ यहाँ पे डालना है, देख रहे हैं आप लोग कि इंटर User ID और इंटर रजिस्टर मोबाइल नंबर। तो ऊपर में क्लिक करिएगा तो User ID आप लोगों को डालना है, ठीक है, और नीचे क्लिक करिएगा तो रजिस्टर मोबाइल नंबर डालना है। तो मैं एक स्टूडेंट का User ID और मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। देखिए User ID, एप्लीकेशन नंबर, समझ, यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं मैंने दो चीज़ यहाँ पे डाले हैं। एक तो कैंडिडेट का जो एप्लीकेशन आईडी है वो डाल दिए, उसके बाद जो उनका रजिस्टर मोबाइल नंबर है वो डाल दिए है। रजिस्टर मोबाइल नंबर वही होगा जो आपको आ, जो आप प्रिंट निकाले होंगे उस पर लिखा होगा, ठीक है। तो वो रजिस्टर मोबाइल नंबर। अब यहाँ पे गेट पासवर्ड पे क्लिक करना है। अब जैसे ही गेट पासवर्ड पे क्लिक करिएगा ना तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है या इसके बाद जो है कैंडिडेट का नेम आ जाएगा, आपका पासवर्ड आ जाएगा। और इस प्रकार से आप जो है ना अपना रजिस्टर आईडी और पासवर्ड जो है वो प्राप्त कर सकते हैं। इस प्रकार से आप अपना पासवर्ड प्राप्त कर सकते हैं। तो I hope कि आप लोगों को जानकारी समझ में आ चुका है। इस पासवर्ड को आप लोग याद रखेंगे और इसके बाद जो है लॉगिन आईडी ये हो गया और पासवर्ड ये हो गया। इसके सहायता से आप लॉगिन करके और अपना application form selection letter download कर सकते हैं। तो I hope कि आप लोगों को जानकारी समझ में आ चुका है। वीडियो कैसा लगा मुझे बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।